नमस्कार जी मैं मन्जू आप जैसे कि जानते ही होंगे मुझे जो प्लांट्स लगाने का शोक है मैं बहुत बारी मिक्स एंड मैच करके लगाती हूं जैसे फूलों के कलर्स अलग लग हुए तो एक बास्केट में लगा दिये जांकि सी भी पोर्ट में लगा दिये या फिर पत्ते अगर अलग लग होते हैं तो एक बार्ट में उस तरह से लगा दिये तो मैं इस तरह से करती रहती हूं तो जैसे गमले में चोटी बास्केट में 10 डूपीज बाली चोटी बास्केट में मैंने गेंदा भी उस तरह के लगा रखे हूँ हैं तो मैं आपको दिखाना च के त्यार हो जाएंगे तो यह मैं आपको अभी दिखाते हूं तो यह जो खुबसूरत गेंदा लगे हुए देख रहे हैं तो इनके लिए मैंने अलग लग जैसे पोर्ट्स नहीं ली हैं तो एक ही उसमें लगाए हुआ हैं तो यह देखे कितनी तरह के अभी तो यह काफी सू बास्केट है जो मैंने शेर किया हुआ है आपको दिखाई हुए है जुगली महले में 10-10 डूपीज की तो इस तरह से भी आप ले सकते हैं तो गेंदा के कलर तो दिखिए यह यह वाली बास्केट में इसमें लगाई हुए है तो इसमें भी खुब अच्छे से चल सकते हैं तो यह अगर आप आपको बड़ा शोक है लगाने का 8-10 बास्केट इस तरह की बना ली जाए तो यह बहुत ही सुन्दर लगते हैं तो यह अलग कलर के हैं और यह बीच में डिफरेंट हैं और यह अलग हैं यह थोड़े अलग हैं बड़ी कुछ चोटे हैं कुछ बड़े है कुछ डवल शेड के हैं इस तरह से तो अभी इस तरफ धूप कम हो गया हो सकता थोड़ा अच्छे सी नहीं आ रहे हूं तो यह ऐसी है आ रहे बास्केट में एक ही बास्केट में तो इस तरह से हम जो बहुत सारे प्लांट्स हैं मिक्स और मैच करके लगा सकते हैं तो एक ही बास्केट में जा एक ही पोट में वो बहुत ही खुबसूरत नजर आते हैं और तो और इन सब का सीड भी आप एक ही पोट में त्यार कर सकते हैं निशानी लगा के रख लीजिए और जैसे जैसे फूल यह सुखेंगे उन्हें आप हर्वेस्ट कर सकते हैं तो अगर अगली अगर आपने ज्यादा पोद अलग लगाई हूए है तो इसी के साथ नमस्ते जी शुकरिया